क्या एक बार फिर प्रधानमंत्री मोदी को माफी मांगनी पड़ेगी? अपने कार्यकर्ताओं की करतूत की वजह से मोदी को एक बार फिर झुकना पड़ेगा?
सर झुका करके माफी माँगता हूँ।
क्या नई वंदे भारत की चमक पहले ही दिन फीकी पड़ जाएगी? बहुत हुआ नारी का अपमान, अब की बार मोदी सरकार। दोस्तों, यही नारा देकर मोदी सरकार सत्ता में आई थी। आज इस नारे की धज्जियाँ उड़ाते हुए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का meerut lucknow वंदे भारत ट्रेन पर कब्जा हो गया है और खाना लेने जा रही लड़की के साथ बदतमीजी करते हुए इनका वीडियो भी वायरल हो रहा है। देखिए इन तस्वीरों में गले में भगवा गमछा डालकर ऐसा लग रहा है जैसे इन्हें गुंडागर्दी करने का लाइसेंस मिल चुका है। इनका घमंड सातवें आसमान पर पहुँच चुका है। ये लोग खुद को प्रधानमंत्री से कम नहीं समझ रहे हैं। दोस्तों, एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वंदे भारत को हरी झंडी दिखा रहे थे, दूसरी तरफ उसी वंदे भारत में भाजपा के कार्यकर्ता एक लड़की के साथ बदसलूकी कर रहे थे। इस तस्वीर में जरा गौर से देखिए, लड़की अपनी चोट दिखाते हुए बता रही है कि कैसे भाजपा के कार्यकर्ता वंदे भारत को अपनी जागीर समझने लगे हैं। ट्रेन में एक लड़की खाना लेने के लिए जा रही थी तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उसके साथ दुर्व्यवहार करते हुए उसके दोस्त को पीटा, उसके साथ भी बदतमीजी की, उसको धक्का दिया। भाजपा कार्यकर्ताओं ने कहा कि ये भाजपा का केबिन है, ये भाजपा का केबिन है, आप यहाँ से नहीं जा सकती हैं, आप जानते नहीं हैं कि मैं भाजपा का कार्यकर्ता हूं। सोचिए दोस्तों, ये घमंड है। ये कहते हुए भाजपा कार्यकर्ता ने वंदे भारत ट्रेन में लड़की के साथ हाथापाई की। लड़की ने बताया कि सिर्फ खाना लेने जा रही थी वो, उसके साथ उसका दोस्त भी था। भाजपा कार्यकर्ताओं ने उसके साथ भी मारपीट शुरू कर दी।
अरे वहाँ पे एक छोटी सी हाइट की वो थी, वो धक्का दे रही थी, मेरे यहाँ पे लगी है।
ये देखो मुझे मारा भी है, ये देखो ये देखो ये मारा मुझे।
बताइए, मतलब BJP के
ये देखिए देखो ये मारेगा मुझे, देखो ये मारा इसने,
देखो।
BJP के कार्यकर्ता ये काम करेंगे?
ये बंदा है, आप इसको।
अगर मान लीजिए BJP की BJP की लीड लीड हायर कमांड ने इस ट्रेन को रखा है एंड वी आर इन्फ्लुएंसर्स, हमें इनवाइट किया है, शी इज अ गर्ल, हमारे साथ और भी आगे लड़कियाँ हैं, अगर इनके साथ ऐसा काम किया जाएगा और आप, आप अपनी इस ट्रेन को अपनी बपौती मानेंगे।
दोस्तों, कुछ देर पहले ही प्रधानमंत्री narendra modi ने वर्चुअली हरी झंडी दिखाकर meerut से lucknow के लिए इस वंदे भारत ट्रेन को रवाना किया था। इसके बाद ट्रेन में यह हंगामा शुरू हो गया। सुरक्षा गार्ड्स ने किसी तरीके से इस पूरी स्थिति पर काबू पाया, लेकिन हैरानी की बात यह है दोस्तों कि ये लोग कोई आम यात्री नहीं थे, बल्कि इन्फ्लुएंसर्स थे जिन्हें भारतीय जनता पार्टी ने खुद इनवाइट किया था ताकि ये लोग वंदे भारत को प्रमोट कर सके, वीडियो बनाएँ और सोशल मीडिया पर दिखाएँ। दोस्तों, शुरुआती जांच के मुताबिक वंदे भारत के इनॉग्रेशन में रेलवे की ओर से यूट्यूबर और इन्फ्लुएंसर्स को इन्वाइट किया गया था। इसमें युवक और लड़की भी आए हुए थे, यानी कि ये दोनों जो हैं ये दोनों भी पहुँचे हुए थे। दोनों ने ट्रेन में वीडियो शूट किया था। जब ये लोग एक कोच में पहुँचे तो वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बैठे हुए थे। इसके बाद एक कार्यकर्ता ने लड़की पर कमेंट कर दिया कि भाई कितना वीडियो बनाओगी। लड़की ने कहा कि भाई आ, हम इसीलिए यहाँ पर आए हुए हैं, हमें यही काम दिया गया है, हम इसीलिए बुलाया गया है, आप हम पर ऐसे ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते, आप ऑब्जेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन इसके बाद जब लड़के ने आपत्ति जताई तो वहां पर हंगामा शुरू हो गया। ये लोग इस लड़की और इस लड़के से लड़ना शुरू कर देते हैं और फिर लड़के को थप्पड़ भी मार देते हैं, जबकि लड़की खुद बता रही थी कि वो भाजपा से जुड़ी हुई है। लड़की ने मीडिया से बात करते हुए अपने बयान में कहा कि हम लोग दिल्ली के जागृति विहार के रहने वाले हैं, हम लोग भी भाजपा से जुड़े हुए हैं, स्किल इंडिया के लिए यूट्यूब चैनल चलाते हैं, मैं छोटी सी हाइट की लड़की हूँ, मेरे साथ धक्का मुक्की की गई, मेरे भाई को थप्पड़ मारा गया। यानी कि ये जो लड़का इसके साथ में था वो उसका भाई ही था। लड़की के भाई ने बताया कि ट्रेन में मौजूद पुलिस ने भारतीय जनता पार्टी के नेता का फेवर किया, यानी कि उनकी बात भी नहीं सुनी जा रही थी। उसने बताया कि हमारी बहन के साथ में बहुत बदसलूकी हुई। आरपीएफ स्टाफ ने दोनों को बहुत समझाने की कोशिश की। ट्रेन में रेलवे के सीनियर जो अफसर थे वो भी मौजूद थे। बताया जा रहा है कि मामले में आरपीएफ खुद एफआईआर भी करेगा, लेकिन ये मामला अब तूल पकड़ने लगा है कि प्रधानमंत्री narendra modi जिस वंदे भारत का इनॉग्रेशन कर रहे हैं, जिस वंदे भारत को भारतीय जनता पार्टी देश की सौगात बताती है, उसे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता अपनी जागीर क्यों समझने लगे हैं। congress ने भी इस पर एक ट्वीट किया है। congress लिखती है, narendra modi ने आज meerut से lucknow वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। फिर इस ट्रेन में BJP के नेताओं ने कब्जा जमा लिया। ट्रेन में मौजूद एक महिला यात्री जब खाना लेने जा रही थी तो BJP के नेताओं ने उससे बदसलूकी की और मारपीट की। ये वीडियो BJP की चाल, चरित्र और चेहरे का गवाह है। दोस्तों, सीएम योगी आदित्यनाथ तो डिजिटल मीडिया नीति लाने जा रहे हैं। इन्फ्लुएंसर्स को आठ आठ लाख रुपए बांटने की बात की जाती है ताकि वो भाजपा के गुणगान कर सके, लेकिन संभलता इनसे एक इवेंट भी नहीं है। लड़की को बुला तो लेते हैं, लेकिन उसके साथ में जब इस तरीके की घटनाएं होती हैं तो कोई वहां पर उसको सपोर्ट करने वाला भी नहीं होता है। वहां पर मौजूद पुलिस भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का साथ देने लगती है। मौजूद वहां पर जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे वो अपनी अकड़ दिखाने लगते हैं पार्टी की, वो अपना रुतबे का रौब जमाने लगते हैं। ऐसे कैसे इन्फ्लुएंसर्स को भारतीय जनता पार्टी इन्फ्लुएंस कर पाएगी, सोचने वाली बात है। भाजपा चाहती है कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स सब कुछ अच्छा अच्छा दिखाए, तारीफें करे, लेकिन अच्छा दिखाने के लिए अच्छा होना भी तो चाहिए। प्रधानमंत्री narendra modi के इवेंट में पहले तो लड़की को बुलाया जाता है और फिर बुलाकर उसके साथ बदसलूकी की जाती है। क्या इसी महिला सम्मान के दावे प्रधानमंत्री मोदी करते हैं? क्या प्रधानमंत्री narendra modi को अपने कार्यक्रम में लड़की के साथ इस बदसलूकी के लिए माफी नहीं मांगनी चाहिए? आपको क्या लगता है, क्या प्रधानमंत्री narendra modi एक बार फिर से झुकने पर मजबूर हो जाएंगे? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।